Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज अपने घटना चक्र के सीरीज़ में हम लोग क्या कवर करने वाले हैं, इंडियन POLITY. और इसमें हम लोग देखते हैं फाइव क्वेश्चंस जिसको पहले आपको सॉल्व करना है वीडियो को पॉज करके, ठीक है। उसके बाद आंसर मैच करना है और फिर जो है आप इसके डिटेल एक्सप्लेनेशन को देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा, आपका पूरी तरह से जो है इस सेशन का बेस्ट यूटिलाइजेशन होगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करने की कोशिश करें, क्योंकि POLITY में आपने काफ़ी कुछ पढ़ रखा है। अब बस समय है कि आप ये सारे कंसेप्ट्स को जो है रिविजिट करते रहें और रिवाइज करते रहें कि एग्ज़ाम के पहले आपको छोटी-छोटी चीज़ जो होती हैं, जो कि फैक्चुअल, खास करके state PCS में फैक्चुअल क्वेश्चन पे ही ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, फैक्चुअल डेटा पर, तो उसी सब चीज़ों को क्या करते रहना है आपको। अगर आप फ्रीक्वेंट रिवाइज करते रहते हैं, फ्रीक्वेंट रिविजिट करते रहते हैं, तो फिर चीज़ें जो है दिमाग में आपकी सेटल कर जाती हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं start without wasting any time. First question है आपका, बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है एंड वेरी सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। Under the constitution the parliament of India consist of, ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है पार्लियामेंट, पार्लियामेंट को कैसे डिस्क्राइब किया जाता है और पार्लियामेंट के कंपोनेंट्स क्या क्या हैं। पहला है आपका Lok Sabha, second is Rajya Sabha, third is president, ठीक है। तो आपको बताना है करेक्ट ऑप्शन क्या है इसमें से, इसमें से कौन-कौन से जो है वन टू थ्री में जो पार्लियामेंट को कंसिस्ट करते हैं, ठीक है। तो आपको सही ऑप्शन आपका क्या है, A one only, B one and two only, C one and three only and D all of the above, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या है, बहुत जल्दी से आपको बताना है, it is D all of the above. आपको पता है हमारे यहाँ क्या है, जो लेजिस्लेचर है, इवन मतलब union level and state level पे वो क्या है, किसी किसी स्टेट में, ठीक है, बाई कैमरल है। बाई कैमरल मतलब क्या हुआ, देयर आर टू हाउसेज। अब पार्लियामेंट के केस में अगर हम लोग देखें तो क्या है, एक है आपका काउंसिल ऑफ स्टेट्स, जिसको हम लोग अपर हाउस भी बोलते हैं, जिसको हम लोग राज्यसभा बोलते हैं, ठीक है। और वहीं पे क्या है, आपको पता है जो house of people, that is Lok Sabha. अब ये दो तो हो गए, क्योंकि आपको पता है अगर आप, अ, पार्लियामेंट आपने पढ़ रखा है तो आपको पता है कोई भी बिल, कोई भी बिल अगर पास होता है तो वो क्या होता है, राज्यसभा लोकसभा से पास होने के बाद उसका वो एक्ट में कैसे कन्वर्ट होता है, उसको पहले प्रेसिडेंशियल एसेंट चाहिए रहता है। तो प्रेसिडेंट भी एक तरह का बहुत इंपॉर्टेंट लेजिस्लेटिव वर्क करते हैं कि वो किसी भी बिल को फाइनली एक्ट में कन्वर्ट करते हैं। तो इसी कारण पार्लियामेंट जो है वो हमेशा कंसिस्ट करेगा किसका, जो आपका दो कैम, बाई कैमरल जो आपके दो हाउसेज हैं एंड प्रेसिडेंट, क्योंकि प्रेसिडेंट जो है वो फाइनल एसेंट देते हैं किसी भी बिल को, तभी जाके वो एक्ट में कन्वर्ट होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं next question. This is easy question, ये बहुत ईजी क्वेश्चन था, लेकिन आपको इसके पीछे का कंसेप्ट पता होना चाहिए। The power to adjourn the house और suspend the sitting resides with, again this is a very confusing topic, ठीक है। आगे हम लोग इसका जब एक्सप्लेनेशन देखेंगे तो देखेंगे कि क्या होता है कि एडजर्न क्या होता है, प्रोरोग क्या होता है, ये सब छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कि जनरली अगर आप एक बार सिर्फ पढ़ें तो कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन बार-बार अगर पढ़ लिए तो फिर कंफ्यूजन नहीं होता है। तो आपको देखना है यहाँ पर क्या है कि the power to adjourn the house और सस्पेंड द सिटिंग रिसाइड्स विथ, यहाँ पे आपका पहला ऑप्शन है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, B is leader of opposition, C prime minister of India and D is presiding officer of the house. ठीक है, तो किसको ये पावर है कि हाउस को एडजर्न कर दे और सस्पेंड कर सकता है किसी भी सिटिंग को, ये किसको पावर दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन क्या है? Presiding officer of the house, जो भी उस समय प्रिसाइडिंग ऑफिसर है। ठीक है, ऐसे तो आपको पता है in case of Lok Sabha there is आपको क्या है वहां पर आपको जो है स्पीकर होते हैं और in case of Rajya Sabha chairman होते हैं, लेकिन उनके एब्सेंस में कोई भी जो प्रिसाइड कर रहा है उस पोजीशन को, जिसको भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, वो जो है आपके हाउस को एडजर्न कर सकता है और किसी सिटिंग को सस्पेंड कर सकता है। ठीक है, अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात क्या आती है, देखिए कंसेप्ट समझने के लिए कुछ टर्म्स हम लोग अच्छे से पढ़ लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले क्या होता है, हम लोग समन और प्रोरोग, ठीक है, उसके बाद होता है एडजर्न और एक होता है एडजर्न साइन डाई। अब चीज़ क्या है देखिए कि जब भी आप अगर पार्लियामेंट आप पढ़ते हैं, हाउसेस की बात होती है, तो हाउसेस में दो चीज़ होता है, एक होता है सेशन, एक होता है सिटिंग। इस तरह से आप पढ़ेंगे तो आप कभी भूलेंगे नहीं। अब सेशन क्या होता है, आपने पढ़ा है कि पार्लियामेंट में जनरली हमारे यहाँ तीन सेशंस होते हैं, लेकिन अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनली मैंडेट बोले तो दो सेशन होना चाहिए एक साल में, सिक्स मंथ्स का गैप होना चाहिए। तो सेशंस जो होते हैं दीज आर क्या है कि दीज आर स्पेशल, जैसे मानसून सेशन हुआ, बजट सेशन हुआ, तो ये सेशन आपका एक सर्टेन टाइम पीरियड के लिए जिस समय आपका जो है पार्लियामेंट एक्टिव रहेगा, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं सेशन। अब इस सेशन, सेशन के जब आपका सेशन रहता है तो उसके बीच में क्या चलता है, पार्लियामेंट्री सिटिंग्स चलता है। अब सेशन को जो है, सेशन किसी भी सेशन को आपको क्या पता है कि सेशन को बुलाना, बुलाने का मतलब क्या हुआ, समन। समन करने का कि चलिए आइए अब आप पार्लियामेंट्रियंस जो, जो इलेक्ट हो चुके हैं, अब आपको जो है समन किया जा रहा है, आप आके अपना काम करिए, लेजिस्लेशन का काम करिए। तो दिस इज समनिंग। समनिंग कौन करता है, आपका प्रेसिडेंट। जब आपका पार्लियामेंट सेशन में नहीं रहेगा उस केस में प्रेसिडेंट जो है उसको वो क्या करता है, समन करता है, सबको बुलाता है कि आप आइए और जो है लेजिस्लेशन करिए। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि अगर किसी पार्लियामेंट्री सेशन को बुलाना है तो उसको हम लोग प्रेसिडेंट को ये पावर मिला हुआ है करने के लिए। अब जो बात आती है कि इसके बीच में होता है सिटिंग। अब सिटिंग पार्लियामेंट सेशन में है तो आपको क्या है, हर दिन सिटिंग्स चल रहे हैं, ठीक है, हर डे सिटिंग्स चलते हैं। तो अब एक सिटिंग का आपका काम चला, काम ओवर हो गया, तो इसमें क्या होता है कि इसमें जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है ये क्या कर सकता है, इसको बोलेगा एडजर्न, आपका ये सिटिंग जो है ये एडजर्न हो गया, ठीक है, या इन सर्टेन केसेस जो है सस्पेंड भी कर सकता है फॉर सम मिसकंडक्ट, ठीक है। लेकिन आपको क्या बोला जाएगा कि the sitting has been adjourned, मतलब जो भी सिटिंग है ये अभी जो है आप स्थग, मतलब आप बोल सकते हैं एंड हो गया, ये अब ये सिटिंग एंड हो गया। तो सिटिंग के केस में क्या होता है एडजर्न, और सेशन के केस में क्या होता है आपको हमने आगे पढ़ेंगे हम लोग, उसको कहते हैं प्रोरोग, ठीक है। तो बुलाने का मतलब क्या हुआ, बुलाएंगे हम लोग किसको, आपके सेशन को, ठीक है, किसी सेशन में को बुलाया, उसके सिटिंग्स को अगर हम लोग को सिटिंग्स जो अब चल रहा है उसको अगर हमको रोकना है तो कैसे करेंगे, एडजर्न, और ये कौन करता, करता है आपका प्रिसाइडिंग ऑफिसर। अब देखिए होता क्या है कि जब आपका एक सेशन एंड पे आ जाता है तो उस समय जो आपका लास्ट सिटिंग होगा उसमें जो भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो बोल देते हैं एडजर्न साइन डाई, ठीक है, यानी कि फर्दर जब तक आपको कॉल नहीं किया जाए आप सिटिंग जो है वो नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसको जब, जब आपका जो है जो भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वो एडजर्न साइन डाई बोल दिया, मतलब एक तरह से क्या हुआ कि उस सेशन के सारे सिटिंग्स ओवर हो चुके हैं। अब जब आपका सिटिंग्स ओवर हो चुका है, एडजर्न साइन डाई जो है प्रिसाइडिंग ऑफिसर ने जो है वो लिख दिया है, वो बोल दिया है, तो अब प्रेसिडेंट क्या करता है कि चलो ये सेशन का काम खत्म हो गया, अब इस सेशन को जो जिसको हमने समन किया था उसको हम क्या कर देंगे, प्रोरोग, ठीक है। तो सेशन के केस में क्या हो गया आपका, सेशन में क्या हुआ आपको जो है समन एंड प्रोरोग, और सिटिंग के केस में क्या हुआ एडजर्न, और जब अन, अन, मतलब कि इनडेफिनेट टाइम के लिए करना है कि फर्दर जब तक कॉल नहीं किया जाए तब तक आप जो है सिटिंग में ना आए, तो उसको बोलते हैं एडजर्न साइन डाई, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक कंसेप्ट थे। इसके बाद आप इस चीज़ को नहीं भूलेंगे कि what is adjournment, what is prorogue, what is summon, what is, ठीक है, एडजर्न साइन डाई। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं next. Which of the following is true with regard to Attorney General of India? तो office of Attorney General is a constitutional one. Second is he must be a president who is qualified to be appointed as a judge of Supreme Court. Third is the term of the office of AG is fixed for 5 years. ठीक है, तो आपको बताना है सही ऑप्शन क्या है। तो आपको सही, अ, पहला है आपका 1 and 2 only, B is 1 and 3 only, C is 2 and 3 only and D is all of the above. तो आपको सही ऑप्शन बताना है। इसका सही ऑप्शन क्या है? इसका सही ऑप्शन है 1 एंड 2। ठीक है, 1 एंड 2 क्यों? आपका जो थर्ड स्टेटमेंट है the term of office of AG is fixed for 5 years, this is wrong, क्योंकि टर्म जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं दिया हुआ है। देखिए कुछ पोस्ट होते हैं जो कि लिखते हैं जिसमें हम लोग की इस पोस्ट का जो है वैलिडिटी कब किस पे बेस्ड है, प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट, पीओपी से याद रखिए, प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट मतलब प्रेसिडेंट या यूनियन, आप बोल सकते हैं इनडायरेक्टली यूनियन गवर्नमेंट, क्योंकि यूनियन जो है मतलब प्रेसिडेंट जो है that acts on aid and advice of the council of ministers. तो इसी कारण कुछ पोस्ट क्या होते हैं उसमें बोलते हैं पीओपी, पीओपी मतलब प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट, जब तक प्रेसिडेंट चाहेंगे वो जो है उस पोस्ट पे रह सकते हैं, ठीक है। और जब उससे मतलब हो सकता है 2 महीने में ही हटा दे, एक दिन में हटा दे, ऐसा हो सकता है, तो इसको बोलते हैं प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट। तो यहाँ पर क्या है, कुछ टर्म जो है वो फिक्स टेन्योर नहीं दिया हुआ है इस केस में, ठीक है। इनको एक तरह से आपको बोला जाता है ना कि कुछ कुछ पोस्ट में, जैसे दूसरे कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट में क्या होता है, एक सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर रहता है। सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर क्या हुआ कि इतने टाइम के लिए तो आप मुझे हटा नहीं सकते हैं, जैसे आप जजेस के केस में होता है जो और इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है। लेकिन अटर्नी जनरल जो है ये बहुत ही एक अनोखा कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, क्योंकि ये क्या है, अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया मतलब क्या हुआ कि ये जो है एक तरह से इंडिया का सबसे बड़ा वकील हुआ, सबसे बड़ा वकील, क्योंकि ये गवर्नमेंट का वकील है। ये गवर्नमेंट अगर किसी भी लीगल डिस्प्यूट में फंसेगा तो अब आपको पता है, अगर सोचिए कि गवर्नमेंट को अगर कोई लीगल डिस्प्यूट होता है तो उनको कौन रिप्रेजेंट करने जाएगा, तो उनका जो वकील होता है that is attorney general of India, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि दिस इज अ बेसिकली एक एग्जीक्यूटिव का ही पार्ट है ये, और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट भी है। लेकिन इस केस में क्या है कि इनके कोई टेन्योर का कुछ सिक्योरिटी नहीं है, कुछ फिक्स टेन्योर नहीं दिया हुआ है। ये जो है कब तक होल्ड कर सकते हैं, जब तक प्रेसिडेंट जो है वो चाहे, ठीक है। अब उनको मन है कोई नया अटर्नी जनरल आ जाए गवर्नमेंट को तो वो ईजिली अपॉइंट कर सकती है।
यहाँ पे आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं, ठीक है। वही सेम चीज़ डिस्क्रिप्शन है कि अटॉर्नी जनरल क्या है, उनको हाईएस्ट, देखिए highest law officer in the country, जो सबसे बड़ा वकील होता है इस कंट्री में, क्योंकि वो गवर्नमेंट, यूनियन गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Consider the following statements are correct in context of जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट जजेस के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है, आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट है। The constitution has fix the tenure of a जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, टेन्योर जो है वो फिक्स कर दिया गया है। अ जज of supreme court can be removed from once on the grounds of violation of the constitution, proved misbehaviour और इनकैपेसिटी, ठीक है। सी है the parliament with the approval of president makes rules for regulating generally the practice and procedure of the court. The Chief Justice of India can request a retired judge of High Court to act as a judge of Supreme Court for a temporary period. ठीक है, तो बताना है आपको सही ऑप्शन क्या है। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन डी, क्योंकि देखिए बा-, बाकी सारे स्टेटमेंट गलत हैं। क्यों है, हम लोग चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर सबसे बड़ा बात है कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो फिक्स नहीं करता है टेन्योर ऑफ जजेस, ठीक है, जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट का टेन्योर फिक्स नहीं करता है। एज लिमिट है, एज लिमिट है दैट इज 65, ठीक है। और आपको पता है हाई कोर्ट के केस में क्या होता है, क्या बताइए क्या होता है, 65 होता है, नहीं आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि एज लिमिट जो है वो हाई कोर्ट के केस में कितना होता है। तो अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर जज को अब कितना अर्ली भी जो है वो जज बन सकता है, अगर वो क्राइटेरिया फुलफिल कर लेता है एक पर्सन, तो वो कित-, आप देखते हैं बहुत टाइम जो है सुप्रीम कोर्ट के जजेस काफ़ी यंग रहते हैं, क्योंकि वो सारे क्राइटेरिया फुल, फुलफिल करें। आपको पता है उनका क्राइटेरिया क्या है कि वो ज-, जो है जजेस रह चुके हैं हाई कोर्ट के, ठीक है, या प्रैक्टिस कर चुके हैं सर्टेन टाइम ऑफ पीरियड के लिए, तो उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट के जज बन सकते हैं। तो वहाँ पर कुछ एज लिमिट नहीं है, ठीक है, मतलब लोअर एज लिमिट आप बोल सकते हैं, कुछ नहीं है, बैरियर नहीं है। और एक बोला गया है कि 65 इयर्स तक जो है आप सर्व कर सकते हैं एज अ सुप्रीम कोर्ट जज, ठीक है। हाउएवर बोलता है कि कॉन्स्टिट्यूशन 3 प्रोविजंस है कि ही hold office until the age of, हमने देखा कि कैसे हटाया सकता है, या तो 65 इयर्स हो जाए, ठीक है, या तो वो खुद रिजाइन कर दे प्रेसिडेंट को लिखते हुए, और ही can be removed from his office, uh, by the president on the recommendation of the parliament. अब यहाँ पे देखिए जजेस को आपको पता है कुछ इंपॉर्टेंट केसेस है, जब हम लोग जुडिशरी पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे, जैसे फर्स्ट जजेस केस, सेकंड जजेस केस, ठीक है, जजेस इंक्वायरी एक्ट क्या होता है, ये सारे चीज़ इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन में सुप्रीम कोर्ट जज को कैसे हटाया जा सकता है, अगर आपको जो है बाकी प्रोसीजर that is given in जजेस इंक्वायरी एक्ट जो स्टैट्यूट है, लेकिन उसमें बोला गया है कि आपका ग्राउंड क्या है, ग्राउंड क्या है, ऑफ ग्राउंड्स क्या है यहाँ पर जिसपे सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाया जा सकता है, दैट इज प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी, ठीक है, बस इतना सा दिया हुआ है। ये वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन आपको पता है, this is in case of president, जो कि आज तक यूज नहीं हुआ है। और प्रूव्ड मिसबिहेवियर आपको पता है कि ये भी बहुत ही एक्सट्रीम कंडीशन है, तभी जाके किसी सुप्रीम कोर्ट जज को हटाया जा सकता है। अब कैसे हटाया जाता है वो हम लोग देखेंगे किसी और में, ठीक है। लेकिन आपको पता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो दिया हुआ है रीजन जिस वजह से हटाया जा सकता है, दैट इज प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी, ठीक है।
अब यहाँ पर क्या देखिए, Supreme Court with the approval of the president make rules for the regulating generally the practice and procedure of the court. यहाँ पे जो स्टेटमेंट था आपका क्या कि द पार्लियामेंट जो है, पार्लियामेंट कहीं से नहीं है। यहाँ पर क्या होता है, विथ प्रेसिडेंट जो है सुप्रीम कोर्ट खुद ही जो है वो अपना रूल बनाता है for regulating the practice and procedure of the court. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is correct regarding the president's rule. President rule के रिगार्डिंग में कौन कौन से स्टेटमेंट सही है? It may be imposed whenever a state fails to comply with or to give effect to any direction given from the state center. Sorry. Second क्या है, the proclamation must be approved by both the houses of the parliament within 1 month from the date of its issue. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िए statement. If approved by both of both the houses of the parliament, the president rule continue, continues for 6 months. And the fourth statement is it can be extended for a maximum period of 2 years with the approval of parliament every 6 months. ठीक है, तो आपको बताना है कि करेक्ट कोड्स कौन-कौन से हैं। ए है आपका 1 and 2, B is 2 and 3, C is 1 and 3 only and D is 1, 2 and 3 only. ठीक है, यहाँ पर जो है आपका कुछ ऑप्शंस जो है वो, अ, ऊपर नीचे हो गया है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक स्टेटमेंट 4 है और 4 किसी में दिया हुआ नहीं है, उससे परेशानी नहीं है। मेन मोटिव है कि आपको इसमें सारे स्टेटमेंट आपको पता होना चाहिए कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो अगर इसके हिसाब से जो अभी आपका जो ऑप्शंस दिया हुआ है उस ऑप्शन के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आपका सही आंसर क्या है, इसका सही आंसर है 1 एंड 3 ओनली। ठीक है, 2 जो है that is wrong and 4 is also wrong. अब क्यों रॉन्ग है, चलिए हम लोग देख लेते हैं। यहीं पर आपको पता है इट इज इट, यहाँ पर ही समझ लेते हैं, it may be impose whenever a state fails to comply. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आपको पता है ब्रेकडाउन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी जब हो जाए, मतलब आपको पता है कि स्टेट जो है वो हमेशा क्या करता है, इन कंप्लायंस ऑफ सेंटर काम करता है। अगर सेंटर ने कोई डायरेक्शन दिया है और वो फॉलो नहीं किया है तो ये मान लिया जाएगा कि ब्रेकडाउन ऑफ मशीनरी हो गया है, कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी हो गया है और जो है अब, अ, नॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार जो है वो फंक्शन नहीं कर सकता है स्टेट, तो उस केस में जो है प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। अगेन इसमें बोमाई जजमेंट में जो है बहुत सारे आपके चेक पॉइंट्स दिए हुए हैं कि किसको जो है माना जाएगा कि ये जो है कंडीशन कंड्यूसिव है फॉर अप्लाइंग आपका president rule. That is a different thing, उसको हम लोग जब पढ़ेंगे इमरजेंसी तो वहाँ पर देखेंगे। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एक नॉर्मली ये बोला जाएगा कि अगर स्टेट जो है वो फेल करता है कंप्लाई करने को to give effect to any direction given from the centre, तो उस केस में जो है प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। ठीक है, the proclamation must be approved by the both the house of the parliament within 1 month from the date of issue. ये भी गलत है क्योंकि ये पता है this is in case of national emergency. National emergency में रखा गया था कि एक मंथ के विद इन ही आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा जब से जो है वो लगा है, लेकिन इस केस में क्या है आपको 2 मंथ्स है। ठीक है, तो पीरियड है दैट इज 2 मंथ्स। अब क्या है, if approved by both the houses of the parliament the president rule continue for 6 month, this is right, absolutely right. ठीक है, एंड फोर्थ क्या है, Maximum period for two years तक एक्सटेंड किया जा सकता है, नहीं, this is maximum for three years. तो यहाँ पर कुछ कुछ छोटे छोटे चीज़ हैं जो कि आपको अगर पता है, पता है तो आपको पता है इमरजेंसी में जब हम लोग क्या पढ़ते हैं, सबसे पहले प्रोक्लेमेशन, ठीक है, उसके बाद अप्रूवल, और उसके बाद इसका एक्सटेंशन कैसे चलता है, एंड फाइनली इज रिवोक, ठीक है। ये जब हम लोग, जब हम लोग पढ़ेंगे इमरजेंसी को अच्छे से, तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ देखेंगे कि किस केस में सबसे पहले प्रोक्लेमेशन किस कंडीशन में होता है, ठीक है, अप्रूवल कितने मेजॉरिटी से होता है, कितने टाइम में होता है, और एक्सटेंशन कितने दिन तक चल सकता है, और इफेक्ट्स भी उसका क्या होता है, एंड फाइनली वो रिवोक कैसे किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ जो है हम लोग जब इमरजेंसी पढ़ेंगे तो देखेंगे। लेकिन आज जो है फाइव क्वेश्चंस था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस था, ये आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह से विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन जो है घटना चक्र सीरीज हम लोग कवर करते रहेंगे। इसके अलावा जो है हम लोग कवर, कवर कर रहे हैं, आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन, उसमें हम लोग ने ऑलरेडी थ्री लेक्चर्स कवर कर लिया है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल्स, ठीक है। उसमें फंडामेंटल राइट्स चल रहा है। अभी लास्ट में हमने फिफ्टीन से राइट टू इक्वालिटी कवर किया है, that is fourteen, fifteen, sixteen, seventeen and eighteen, बहुत अच्छे से कवर किया है, उसको आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। मेरे ही द्वारा कवर किया गया है, तो आप जो है उसको अच्छे से पढ़िए, एक बार देखिए। विथ आर्टिकल्स चलेंगे, सारे आर्टिकल्स को हम लोग लेके चल रहे हैं, तो क्या होगा कि आपको याद भी अच्छे से होगा। और बाकी तो आपको पता है कि आप नॉर्मल POLITY पढ़ते ही हैं, एक्सप्लेनेशंस पढ़ते हैं, लेकिन State PCS की तैयारी के लिए आपको थोड़ा सा अपना फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन को भी इंप्रूव करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक थैंक यू।